Welcome friends, आपका स्वागत है मेरे चैनल Jyoti's Recipe पर। आज हम आपके साथ कोरियन बारबेक्यू नूडल्स की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलता रहे। So now let's cook together. तो चलिए देख लेते हैं रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही सिंपल और इजी है। कोरियन बारबेक्यू वेज नूडल्स है। ये खाने में थोड़े स्पाइसी लगते हैं। 90 ग्राम्स का ये पैकेट होता है। किसी भी डेली नीड्स की शॉप में ये आसानी से मिल जाता है। पैन को हम गैस पर रखेंगे और 2 कप पानी डालेंगे, यानी लगभग हमें 400 एम एल पानी को गर्म करना है। पैकेट के ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। पैकेट खोलने के बाद अंदर आपको इस तरह से मसाले का पैकेट और ये ऑयल मिलेगा। अब हम गर्म पानी में ये नूडल्स को डाल देंगे। 3 से 4 मिनट तक हमें इन नूडल्स को पकाना है। आप चाहें तो नूडल्स को तोड़ भी सकते हैं। हम बिना तोड़े ही इसे पका रहे हैं। 3 मिनट में ये बहुत अच्छे से पक जाते हैं। गैस की फ्लेम को हमने अभी ऑफ कर दिया है। इसके अंदर जो पानी बचा हुआ है उसे हम निकाल लेंगे। अब हम नूडल्स के ऊपर मसाला डाल देंगे। नूडल्स को टेस्टी बनाने का सारा कमाल मसाले और इस ऑयल का ही है। मसाले की क्वांटिटी इसमें अच्छी खासी है। अब हम इसमें ये चिली ऑयल भी डाल देंगे। इस चिली ऑयल में स्मोकी सा फ्लेवर आता है और मसाला बहुत ही स्पाइसी है। अब हम इस मसाले को नूडल्स में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला और चिली ऑयल हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आप चाहो तो एक चम्मच इसमें हमारा नॉर्मल ऑयल भी डाल सकते हैं। इसे भी अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अमेजिंग नूडल्स की ये रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। जो बहुत स्पाइसी खाना पसंद करते हैं उनके लिए ये रेसिपी बहुत अच्छी है। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इसे हम स्प्रिंग ऑनियन से गार्निश करेंगे। तो आप भी ये नूडल्स ज़रूर बनाकर देखिए। तो मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। और अब मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.